नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम आपकी पुस्तक भारत की खोज, जो कि द्रुत पठन के लिए है, का द्वितीय अध्याय पढ़ेंगे। जो कि पाठ बहुत वृहद है तो हम इसे अलग अलग भागों में बांटते हुए पढ़ेंगे। आज हम इसी पाठ के अंतर्गत भारत के अतीत की झांकी, इस पाठ को मैं आपको संक्षेप में समझाने का प्रयास करूँगी। आप सुचारू रूप से पाठ का अध्ययन करें और इस सार को समझने का प्रयास करें। तो आइए, इसमें नेहरू जी ने कहना चाहा है कि भारत के अतीत में अवश्य ही ऐसी दृढ़ता रही है कि उसका अस्तित्व कभी डगमगाया नहीं। मतलब संपूर्ण पुस्तक जो है वो नेहरू जी द्वारा लिखी गई है। नेहरू जी की इसमें स्वयं की जो अवधारणाएँ हैं और स्वयं ने जो सोचा है उसका भी इसमें विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है कि नेहरू जी का सोचना था कि भारत के अतीत में कुछ ऐसा है जो कि भारतीय संस्कृति का मूलाधार है और वही कारण है कि आज भी भारतीय संस्कृति सदियों से अब तक अक्षुण्ण बनी हुई है। देखिए, इसमें आगे उन्होंने कहा भी है कि साथ ही भारत में आखिर ऐसा, भारत आखिर में है क्या, मतलब वो इस विषय पर विचार करते हैं कि भारत क्या भौगोलिक परिवेश है, भारत क्या मानव संसाधन है या फिर इसकी जीव संपदा है। कहने का तात्पर्य है कि भारत इन सबसे मिलकर के बना है, लेकिन उस समय में जो भारत की स्थितियाँ थी उन पर थोड़ा सा विचार करते हैं कि प्राचीन शक्ति को कैसे खो दिया, कि भारत प्राचीन काल में इतना समृद्ध देश था, तो अंग्रेजों के समय में ये पुस्तक लिखी गई है। उस समय वो विचार कर रहे हैं कि आखिर भारत ने अपनी शक्ति को कैसे खो दिया या फिर पूरा खो दिया है या फिर इस शक्ति को वापस से प्राप्त किया जा सकता है। ये सारे नेहरू जी के विचार है जो कि तत्कालीन परिदृश्य में वे सोच रहे हैं। आगे देखिए, संपूर्ण भारत का निरीक्षण। नेहरू जी ने संपूर्ण भारत के अस्तित्व पर दृष्टि डाल इसको, इसकी विशेषता को जानना चाहा। उन्होंने भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित सिंधु घाटी के में मोहनजोदड़ो प्राचीन नगर का, नगर के घर और गलियों का निरीक्षण किया, जिनका अस्तित्व पांच हजार वर्ष पुराना बताया जाता है। इसमें नेहरू जी ने भारत के इतिहास पर दृष्टि डाली और उन्होंने ये देखा कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो प्रमुख नगर है, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, लोथल, रंगपुर आदि जो हैं, और वो सभ्यता जो है वो मानी जाती है पांच हजार वर्ष पुरानी, और उसका प्रभाव जो है नगर नियोजन के बारे में यहाँ बात की जा रही है, उसका प्रभाव वर्तमान नगरों में, में देख सकते हैं। जैसे कि जयपुर एक सुनियोजित नगर है, तो ये नगर विन्यास जो है मोहनजोदड़ो से ही हमने लिया है। चंडीगढ़ एक सुनियोजित शहर है। तो इसी प्रकार से आगे देखिए, नेहरू जी भारत में आने वाले विद्वान यात्री जो चीन, पश्चिम व मध्य एशिया से आए थे, उनके द्वारा लिखित साहित्य का अध्ययन किया और मतलब इसमें ये बताया गया है कि जो प्राचीन काल में विदेशी यात्री हमारे यहाँ आए और उन्होंने भारत के बारे में जो कुछ लिखा उसका भी नेहरू जी ने अध्ययन किया कि भारत का अतीत कैसा था। पाठ का शीर्षक जैसा कि आप देख रहे हैं कि अतीत की झांकी, तो उन्होंने अतीत को इतिहास से, भग्नावशेषों से, यात्रियों के विवरणों से, फिर ये देखिए अजंता एलोरा एलिफेंटा की गुफाएँ जो कि औरंगाबाद और मुंबई में स्थित है, यहाँ से, और साथ ही फिर आगे थोड़ा बढ़ते हैं तो इलाहाबाद और फिर हरिद्वार के महान स्नान, मतलब भारत की धार्मिक आस्थाओं में भी उस अतीत की झांकी को उन्होंने खोजने का प्रयास किया है। तो ये विविध उदाहरण है जो हम पाठ में प्रारंभ से देख रहे हैं, चाहे वो देखिए मोहनजोदड़ो से ले लिया मतलब हमारा इतिहास, उसके बाद जो विदेशी यात्री थे उनके विवरण आ गए, फिर हमारे जो प्राचीन आ, क्या कहें कि प्राचीन जो स्थापत्य के नमूने हैं वहाँ से भी उन्होंने उन, भारत के अतीत को जानने का प्रयास किया, यहाँ की जो अजंता एलोरा की गुफाएँ हैं वहाँ से जानने का प्रयास किया, फिर हमारी धार्मिक आस्थाओं में भी उन्होंने भारत को खोजने का प्रयास किया है। फिर आ जाते हैं देखिए, भारत के अतीत में हर बात में विद्यमान होने का एहसास होता है, वर्तमान शिक्षा देता प्रतीत होता है। महात्मा बुद्ध के उपदेश जो भारतीय सभ्यता और संस्कृति के मूलाधार है, जिनमें अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, अचौर्य आदि भी हैं, वो सब चीजें हमें कहाँ मिली हैं? जैन धर्म, बौद्ध धर्म और भारत का जो वैदिक धर्म है। मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि भारतीय संस्कृति के मूलाधारों का जो एक स्रोत है वो भारत के धार्मिक जो मत है विभिन्न वो भी हैं। तो इस प्रकार से अतीत की झांकी में नेहरू जी ने भारत के संपूर्ण अतीत को खोजने का प्रयास किया है। धन्यवाद।